अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हैं तो लाइक और शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब करें बराबर मैं लगी घंटी को प्रेस करना हर्गिस न भूलें इससे आपको आने वाली हर वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेगी बिसमिल्लारब रखन रहीम असलाम अलेकों वीवर्स वेलकम बैक टु माई यूटूब चैनल कोकिंग टाइम इद नूर चलते हैं रेसिपी की तरफ जो बनने जा रहा है बेंगन का रायता बहुत से लोग अलग अलग स्टाइल से बनाते हैं बेंगन का रायता किसी का अलग स बहुत ही मज़ेदार बनने वाला है तो चैने इसको बनाते हैं और देखते हैं कौन-कौन से इंग्रीडर समें चाहिए चले वीवर्स वीडियो स्टार्ट करते हैं तो हमें चाहिए सबसे पहले बेंगन इस साइज के मैंने बड़ा और एक छोटा ले लिया है एक प्याली म साबद ने अच और लेसान वाली में आपके सामने कर लेती है कि आमें कितना मोटा चाहिए ना बारी तो जाधा मोटा नहीं रखेंगी मैं तो जाधा मोटे मोटे अच्छे नहीं लगते हैं यह तो इस तरह बस चाहिए प्राइपव को देमाल अनने निदे लोटास। नहीन दे मारी मैं तुछतर नहीं को इस醉न स्छए तो जुआ है तो चलते हैं इसको फ्राइं करने कि तरह अब में इसको फ्राइए कर लेती हुँ और वह अपयालقت में ये चाख दाल धे दीया को सबस्क्राइब है कर में दीप-फ्राइब देते हैं एक chỉ्ताइब, करेऊ वह आता है ये इपकर भाएपनाता कंड़ टारोगा है ऐसे तो प्थीन प्थीना आती थे है जो मिन दूएम मरेशओ है कि अपनी ग्रीन चटनी को जो है ब्लेंडर में दरके पीस लेती हूं तो चलें आप इसको देखिए है कि वरी फिसमे आपको कहे घए हैं अभी देखते रहें मिन चटनी ब्लेंड कर आती है वहाइए तक यह देख देखिं यह जले भी नहीं है तो देखे मेने तिन दिर में अपनी चटनी जो है बिलेंडर में बदा के पीस लिए तो चलें अब फिर मैं इसको टन कर लेती हूँ अब वहारे जो बेंगंज है वह जले नहीं अच्छा सा गोल्डन सा कलर आजाए इसमें पुछ बहुत इच्छा सा कलर कुछ कुछ में आ चुका है तो मैं निकार लेती हूँ आए प्लेट में फ्राइब करके निकार लिया है जी वर्श हमारे जबेंगं फ्राई हो गएं गएए इसको मैं अलग रख दिये इसके लिए मैंने एक-उऔर बुए ले लिया यह एज़ी अब इसमें डालोंगी यह क्वें इसमें और इसको मैं बीट कर लेती है अच्छी तरह देखें अब इसमें में डाल दूँगी जहामने चटनी बनाई है ग्रीन चटनी जो बनाई है इसमें अट कर दूँगी इसको भी अच्छे से मिक्स करूंगी तो यह देख सकते हैं कितना खुब्सूरत सा कलर लग रहा है इसका देख रहे हैं अब इसमें डालूंगी मैं रायता अब बचा लेती हूं अब मैं डालूंगी इसमें तो देख सकते हैं मैं इस तरह पहला दिया सारा अब मैं इसके उपर इसा करते हूं थोड़े से निकाल लेती इसमें से कि पर से भी जड़ा गार्निशिंग के लिए चलाइंगे तो इसके आपर मैं डाल देती हैं उह दूफा ओर रायता अब मैं इसको दाल देती हूं इसके उपर और इसको सर्फ करेंगे हम जीरे वाले चावल के साथ तो यह बना कि आप ज़रूर ट्राइए करेंगा कि आपको कैसी लगी है रेसिपी मेरी अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो लाइक उश्या ज़रू करें सब्सक्राइब करें बड़ घंटी के दाल बटन को दबाना हर इसमें पूरे इससे आपको आने वाली हर वीडियो सबसे पहरे देखने को पिलेगी तो चले हम मैं करती हूं ऐसा केस को यह हमारा हो गया है रेडी अब हम कर लेते हैं फ्राई की तरफ चलते हैं केस के ओपर जो भागार लगेगा उसकी त नस्तन चॉप किया हो साबोत मेरच ए पर लाइड़क कि देखने पेटें ने की देखने इसमेट से बड़केशति मेरच है यह उस देखे हैं वीवर्स वीवर्स ही बगार्शाइब्स ने ने चलते हैं नेकार को बड़क्ता है अब में इसके ओपर दाल देंगे अपना होम मेट चाड मसाला जो घर में बनाया है तो हम और दाल देंगे तो देखें तो देखें वी वर्साज की रसिपी हमारी रैडी है दही बेंगन का रायता और जीरे बारे चावल उसके के साथ यह मैंने सर्फ किया है जीरे बारे चावल के साथ तो देखें कैसी लग रही है और ट्राइ करके जरूर बताइएगा तो चलें हमें चलती हूं अलाहाफिज